आई दिन हम ट्रेन का सफर करते हैं कभी नौकरी के लिए आप डाउन तू कभी घूमने के लिए एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं कभी एक घंटे का सफर तू कभी 24 घंटू की यात्रा करते हैं रोजमरा की जिन्दगी का एक हिस्सा बन चुकी इस ट्रेन के बारे में क्या आप सबसे महत्वपून चीज जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि ट्रेन विभिन्न तरह की परिस्थितियों में अलग-अलग तरह का हौन बजाती है? अगर आप ट्रेनों में सफर करते हैं तो यह जानना बहुत जरूरी है कि रेल्वे पत्री बदलते समय तक निकी समस्या या रेल्वे क्रॉसिंग से गुजरते वक्त या और किसी सिचुएशन में ट्रेन कौन सा हॉन बजाती है नहीं तो चलिए हम आपको बताते हैं ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सबसक्राइब जरूर करें नंबर एक एक छोटे से हॉन का मतलब यह कि अब ड्राइवर ट्रेन को यार्द में ले जाएगा और वहां अगली आत्रा के लिए ट्रेन की सफाइ consulting की जाएगी नंबर दो जब ड्राइवर दो छोटे हॉन बजाता है तो वह गार्ड को तो इसका मतलब है कि उन्होंने ट्रेन पर नियंत्रन खो दिया है और गार्ड को तुरंत वैक्यूम ड्रेक खीच कर ट्रेन को रोकना पड़ेगा नमबर चार छोटे हॉन दर्शाते हैं कि ट्रेन में तक्नीकी समस्या है और ट्रेन आगे नहीं जा सकती है नमबर पांच एक लंबा और एक छोटा हॉनिस हॉन का मतलब होता है कि ड्राइव गार्ड को इंजन चालू करने से पहले ब्रेक पाइप सिस्टम को सेट करने का संकेद दे रहा है कमेंट में बताइए अपने कभी ट्रेन में सफर किया है नमबर छे दो लंबे हॉन और दो छोटे हॉन का मतलब होता है ड्राइवर गार्ड को इंजन पर नियंत्रन लेने का संकेद दे रहा है नमबर साथ एक लंबा हॉनियत्रियों को सूचित करने के लिए लगातार हॉन बजाया जाता है इसका मतलब होता है कि ट्रेन कई स्टेशनों से बिना रुके गुजर रही है 8. दुबार रुक रुक कर दो हॉन बजाना ये सिगनल राहगीरों को सचेट करने के लिए होता है कि ट्रेन रेलवे क्रॉसिंग से गुजरने वाली है नमबर नो, दो लंबे और छोटे हॉर्ण अगर ड्राइवर इन हॉर्ण को बजाता है तो इसका मतलब है कि ट्रेन ट्रैक बदल रही है नमबर दस, दो छोटे और एक लंबा हॉर्ण इस धोनी का आर्थ है कि किसी यात्री ने चीन खीच ली है या गार्ड ने वैक्यूं ब्रेक खीचा है नमबर ग्यारा, छोटे हॉर्ण ये एक मुसीबत का संकित है जब ट्रेन खतरनाक स्थिती में भस जाती है तब ड्राइवर ये हॉर्ण बजाता है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे कर दो है